आज की वीडियो में जिस कहानी की समरी मैं आपके समक्ष लेकर आई हूँ वो है the adventure of the solitary cyclist. लेखक हैं सर आर्थर कानन डायल। ये sherlockholmes की नई सीरीज़ में एक दूसरी कहानी है। sherlockholmes सीरीज़ सुनने के लिए आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं कहानी का एक्सप्लेनेशन मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। अप्रैल की शाम है। वॉटसन और शर्लॉक दोनों चाय पी रहे हैं। तभी मिसेस हडसन आती हैं और बताती हैं कि मिस वायलेट स्मिथ नाम की एक यंग लड़की उनसे मिलने आई है और वो बहुत ज़्यादा मीन्स ईगर है उनसे मिलने के लिए। तब तक में जो मिस वायलेट होती हैं वो उस रूम में आ जाती हैं और वो बताती हैं शर्लॉक को कि वो यहीं पे फार्नहम की रहने वाली हैं और उनकी जो माँ है वो वाटरलू में रहती हैं। उनके पिता मर चुके हैं। जो जेम्स स्मिथ थे वो ऑर्केस्ट्रा प्ले किया करते थे ओल्ड इम्पीरियल थिएटर में। अपने पिता की तरह ही मिस वायलेट भी एक म्यूजिशियन है, लेकिन अभी वो सिखाने का काम करती हैं, ज़्यादा म्यूज़िक प्ले नहीं करती। अपने पिता के जाने के बाद उनका परिवार बहुत गरीब हो चुका है। रिश्तेदारों के नाम पे उनके सिर्फ एक चाचा हैं जिनका नाम रैल्फ स्मिथ है, जो 25 साल पहले अफ्रीका चले गए थे और उसके बाद से उनकी कोई खोज खबर नहीं है। कुछ दिनों पहले टाइम्स न्यूज़पेपर में एक एडवर्टीज़मेंट आया था जिसकी पेपर कटिंग वो लेकर आई थी, वो शर्लॉक को दिखाती हैं। 24 नवंबर 1894 की वो कटिंग कटिंग जो थी वो उनके चाचा जो थे रैल्फ स्मिथ, उनके द्वारा दी गई थी कि वो उन, अपनी भाभी और अपनी भतीजी को ढूंढ रहे हैं और अगर कोई भी उन दोनों को जानता हो तो वो कैर्थस एंड कॉरपोरेशन में 57 वेलबेक स्ट्रीट लंदन में आकर मिले। बताती हैं मिस वायलेट की ये कटिंग पढ़ के वो और उनकी माँ इस एड्रेस पे पहुँच गई, क्योंकि उन्हें लगा कि शायद उनके चाचा उनके लिए कोई संपत्ति छोड़ गए होंगे जो उनके दुर्दिन में काम आएगी। वहाँ पर जाकर इनकी मुलाकात होती है कैर्थस एंड कॉरपोरेशन के मालिक मिस्टर कैरथस और मिस्टर वुडली से। ये दोनों साउथ अफ्रीका से आए होते हैं। वो बताते हैं कि उनके जो चाचा थे, अंकल रैल्फ स्मिथ जो थे, वायलेट के चाचा, वो बहुत गरीबी में वहाँ पे साउथ अफ्रीका में रह रहे थे, लेकिन वो कई बार जिक्र करते थे अपनी भतीजी का और अपने दोस्तों से कहा था कि मेरी मौत अगर हो जाएगी तो मेरी भतीजी की मदद करना। उन लोगों को थोड़ा अजीब तो लगता है ये सुनने में, शर्लॉक को भी बहुत अजीब लगता है कि इस तरह से कोई क्यों मदद करना चाहेगा।
लेकिन चार महीने पहले ये बात हुई थी और मिस्टर कैथर्स ने मिस स्मिथ की मदद भी की, उनको अपनी बेटी का म्यूज़िक टीचर रख के। उनकी दस वर्षीय बेटी है जिसका नाम सारा है और वो सौ पाउंड एक साल के मिस स्मिथ को दे रहे थे, जो उस समय के रेट से डबल था। मिस स्मिथ को यह प्रपोज़ल बहुत अच्छा लगता है और वो वो जॉब करने लगती हैं। लेकिन ये जॉब करते समय उनका जो डिस्टेंस था उनके घर का और मिस मिस्टर कैर्थर्स जहाँ रहते थे बहुत ज़्यादा था, तो इसीलिए वो उन्हीं के घर पे रहती थी और सैटरडे की मॉर्निंग को अपनी माँ से मिलने आती थी वाटरलू ट्रेन पकड़ के, और उसके बाद वो मंडे की सुबह वापस चली जाती थी। इस तरह से सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। उन्हें वहाँ पे अच्छा भी लग रहा था। मिस्टर कैथर्स जो थे उनका नेचर बहुत अच्छा था। वो एक विडोवर थे, उनकी वाइफ की डेथ हो चुकी थी। उनका नेचर अच्छा था, सॉफ्ट था। लेकिन ये जो मिस्टर वुडली थे ये उतने अच्छे स्वभाव के आदमी नहीं थे जो उनके दोस्त थे। और प्रॉब्लम तब अराइज होने लगी जब मिस्टर वुडली मिस्टर कैथर्स के घर पे एक हफ्ते के लिए आके रुक गए। उनका नेचर बहुत चिड़चिड़ा था, वो नौकरों पे बहुत चिल्लाते थे और सबसे ख़राब बात ये थी कि मिस वायलेट स्मिथ पे वो बुरी नज़र रखते थे। वो स्मिथ से कई बार कहते हैं कि वो बहुत पैसे वाले हैं, अगर वो उससे शादी कर ले तो उसकी ज़िंदगी बहुत आराम से कटेगी। लेकिन मिस स्मिथ जो थी वो तो किसी और से ही प्यार करती थी, इसीलिए वो उनसे शादी के लिए हाँ नहीं कर सकती थी। सिरिल मोटॉर नाम के एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर से मिस स्मिथ प्यार करती थी, उनकी सगाई भी हो चुकी थी और आने वाली गर्मियों में दोनों शादी करने वाले थे। लेकिन इधर मिस्टर वुडली लगातार फोर्स कर रहे थे मिसेस स्मिथ को शादी करने के लिए उनसे, और उनके मना करने पे वो एक दिन ज़बरदस्ती उनको किस करना भी चाहते हैं। ये बात जब मिस्टर कैथर्स देखते हैं तो उन्हें बहुत गुस्सा आता है और वो अपने दोस्त मिस्टर वुडली को एक बहुत ज़ोरदार घूंसा मारते हैं, जिससे उनका सर टेबल पे भिड़ जाता है और खून निकल आता है। ये सब ऐसा वायलेंस देख के जो मिस स्मिथ थी बहुत घबरा जाती हैं। वो शर्लॉक से कहती हैं कि ज़िंदगी में उन्होंने कभी भी इतना खून खराबा नहीं देखा। उसके बाद मिस्टर वुडली वहाँ से चले जाते हैं। शर्लॉक और वॉटसन चैन की सांस लेते हैं कि चलो जो विलन था कहानी का वो तो चला गया। मिसेस स्मिथ कहती हैं कि वो मिस्टर वुडली की वजह से शर्लॉक की मदद लेने नहीं आई, वो तो उनकी मदद लेने आई हैं क्योंकि एक साइकिलिस्ट है, एक साइकिल चलाने वाला आदमी है जो अचानक साइकिल चलाते चलाते कहीं गायब हो जाता है। ये बात सुन के शर्लॉक चौंक जाते हैं। मिस स्मिथ बताती हैं शर्लॉक को कि हर सैटरडे को वो फानम स्टेशन से बारह बीस की ट्रेन पकड़ के वाटरलू जाती हैं अपनी मम्मी से मिलने।
जहाँ पर वो रहती हैं चिल्टन ग्रैंज में, जो कि घर है मिस्टर कैथर्स का, वहाँ से फार्नम स्टेशन की दूरी वो साइकिल से तय करती हैं। जब वो साइकिल से जाती हैं फार्नम स्टेशन तक तो एक जगह बहुत सुनसान सड़क आती है। एक तीव्र मोड़ है जहाँ पर एक नदी बहती है। उस नदी के ब्रिज के बाद बहुत ही सुनसान सड़क आती है, काफ़ी लंबी। वहाँ पे अचानक से एक साइकिल सवार उनका पीछा करता है। जब वो सैटरडे को मम्मी से मिलने जाती हैं तब भी वह पीछा करता है, और जब मंडे को की सुबह वो वापस आती हैं तब भी रास्ते में वो उसका पीछा करता है। लेकिन अचानक से फिर वो जो साइकिल सवार है वो गायब हो जाता है। वो कहाँ चला जाता है वो उन्हें नहीं दिखता। उन्हें बहुत चिंता है कि कोई उनका पीछा क्यों कर रहा है इस तरह से। शर्लॉक बताते हैं कि ये कब से पूछते हैं कब से चल रहा है। वो बोलती हैं कि दो हफ्ते पहले से ऐसा हो रहा है। वो साइकिल सवार लगभग 200 मीटर की दूरी पे आ, उनसे रहता है। अगर वो अपनी साइकिल धीमी करती हैं तो वो साइकिल सवार भी साइकिल धीमी कर लेता है। वो अपने इतने पास नहीं आता कि वो उसका चेहरा ठीक से देख पाए। लेकिन जितना भी मिस स्मिथ ने उस साइकिल सवार को देखा है तो वो एक टोपी, कपड़े की टोपी से अपना चेहरा छुपाने की कोशिश करता है और उसे काले रंग की बड़ी बड़ी मूछें हैं, इतना वो बता पाती हैं शर्लॉक को। और वो बहुत झुक के साइकिल की हैंडल पे साइकिल चलाता है। मिसेस स्मिथ बताती हैं कि उन्होंने मिस्टर कैथर्स को भी इसके बारे में बताया था, तो उन्होंने कहा था कि वो एक डॉग कार्ट मतलब कि घोड़ा गाड़ी अरेंज कर देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। इसलिए उस दिन सैटरडे था जिस दिन शर्लॉक से मिलने आई हैं, उस दिन भी उस साइकिल सवार ने उनका पीछा किया। शर्लॉक बोलते सोचते हैं मन में कि इतनी खूबसूरत हैं ये जो है मिसेस स्मिथ, तो हो सकता है कोई इनका चाहने वाला हो जो उनका पीछा करता हो। लेकिन वो कहती हैं कि नहीं, ऐसा कोई भी उनका चाहने वाला नहीं है। हाँ, उन्हें ऐसा लगता है कि मिस्टर कैथर्स जो हैं वो शायद उनको थोड़ा बहुत पसंद करते हैं। बात यहीं पे ख़त्म हो जाती है। शर्लॉक उनसे कहते हैं कि ठीक है, वो उनकी मदद ज़रूर करेंगे और उन्हें जाने के लिए कहते हैं। मिसेस स्मिथ को बड़ा आश्चर्य होता है कि शर्लॉक ने उनसे और अधिक क्वेश्चंस नहीं पूछे और उन्हें जाने के लिए कह दिया। उनके जाने के बाद शर्लॉक वॉटसन से कहते हैं कि मंडे को जब ये फिर से वाटरलू से फार्नम जाएंगी और उसके बाद साइकिल से वो अपने घर तक जाएंगी, चिल्टन ग्रैंड तक जाएंगी जहाँ वो रहती हैं, तब वॉटसन छुप कर देखें कि आखिर वो साइकिल सवार कहाँ जाता है। वॉटसन शर्लॉक के कहे अनुसार थोड़े पहले की ही ट्रेन पकड़ लेता है। मिसेस स्मिथ जो थी वो जब मंडे को लौटती थी तो नौ पचास की ट्रेन लेती थी, इसीलिए वॉटसन साढ़े आठ बजे की ट्रेन लेकर ही पहुंच जाता है फार्नम स्टेशन। और जो वहीं पर लंबी सी सड़क थी उसी के में झाड़ियों में छुपकर बैठ जाता है। जो ये लंबी सड़क थी उसमें एक तरफ तो खुली सड़क थी, खेत थे, और दूसरी तरफ चार्लिंगटन हॉल जैसी एक पुरानी बिल्डिंग थी। चार्लिंगटन हॉल एक बहुत पुरानी ग्रे कलर की बिल्डिंग थी जिसका रख रखाव अच्छे से नहीं किया जाता था। वो बहुत ही निग्लिजेंस में थी, डिकेइंग थी और उस पर कई क्रीपर्स चढ़ चुके थे। आसपास बहुत घने पेड़ थे। उसी बिल्डिंग के अपोजिट ये झाड़ियों में छुप के बैठ जाते हैं। थोड़ी देर बीत जाने के बाद ये देखते हैं कि जो फार्नम स्टेशन की रोड आ रही है उसकी अपोजिट तरफ से एक आदमी साइकिल पे सवार आ रहा है। उसका हुलिया बिल्कुल वैसा ही है जैसा मिस स्मिथ ने बताया था। अचानक वो जो चार्लिंगटन हॉल था उसके पास आके झाड़ियों में छुप जाता है और अपनी साइकिल वहीं ज़मीन पे गिरा देता है। थोड़ी देर बाद जब वह देखता है कि थो दूर से मिस स्मिथ आ रही हैं उधर साइकिल से, तब अचानक से वो साइकिल अपनी उठाता है और उनका पीछा करना शुरू कर देता है, लेकिन वो एक उचित दूरी बनाए रखता है। वॉटसन बहुत कोशिश करता है देखने की कि उस आदमी का चेहरा देख ले, लेकिन नहीं देख पाता। उसे इसमें कोई ख़ास सफलता नहीं मिलती। मिस स्मिथ को नहीं पता था कि वॉटसन वहाँ मौजूद हैं। वो बार बार अपनी साइकिल धीमी तेज़ कर रही थी कि शायद वो पकड़ ले उस साइकिलिस्ट को, लेकिन वो साइकिलिस्ट बहुत होशियार था, वह स्मिथ की पकड़ में नहीं आता और अचानक से एक तीव्र मोड़ के बाद वो गायब हो जाता है। वॉटसन देखते हैं कि वो कहाँ गया, देखते हैं कि वो तो चार्लिंगटन जो हॉल था, वो पुरानी सी बिल्डिंग थी, उसी के अंदर कहीं तेज़ी से चला जा रहा है। वॉटसन उसके पीछे जाते हैं, लेकिन अंदर जाने पे वो कहीं नहीं दिखता। वो बिल्डिंग काफ़ी पुरानी और बड़ी थी और उसमें बहुत से पेड़ थे, वो वहीं पे कहीं छुप जाता है जाके। अब वॉटसन को याद आता है कि शर्लॉक ने उसे एक काम और भी दिया था। उसे ये पता करना था कि वो चार्लिंगटन हॉल जो बड़ी सी बिल्डिंग है उसका मालिक कौन है। तो ये वहाँ स्टेट एजेंट से पता लगवाता है, तो उन्हें मालूम पड़ता है कि कोई मिस्टर विलियमसन है, बहुत बूढ़े आदमी हैं। वो पहले क्लर्गी मैन थे, मीन्स वो चर्च में काम करते थे, जो शादी कराने के लिए जो होते हैं वहाँ पर चर्च में, वो ही काम करते थे, वो शादी कराते थे। लेकिन उन्होंने कुछ ऐसा काम किया ख़राब कि उन्हें उनकी पोस्ट से हटा दिया गया। अब वो ये बड़ा सा उन्होंने ये ख़रीदा है घर, मैंशन जैसा, और उसे वो गर्मियों में किराए पर भी देते हैं। ये सारी बातें पता करके वो शर्लॉक के पास आते हैं वॉटसन, लेकिन शर्लॉक उनकी खोजबीन से खुश नहीं है। वो वॉटसन से कहते हैं कि उन्होंने गलत जगह चूज़ की थी छुपने के लिए, उन्हें चार्लिंगटन जो हॉल है उसके पास में ही छुपना चाहिए था, जिससे वो देख पाते वह साइकिलिस्ट कौन है, उसका चेहरा करीब से देख पाते। वॉटसन बहुत ही ज़्यादा उदास होते हैं कि शर्लॉक ने उनकी कोई तारीफ़ नहीं की। इधर मिसेस स्मिथ स्मिथ की एक चिट्ठी आती है शर्लॉक के नाम पे। वो बताती हैं कि वो बहुत ही परेशान हैं एक बात से और अब उन्हें नौकरी छोड़नी पड़ेगी, क्योंकि आश्चर्यजनक रूप से मिस्टर कैरेंथस जो थे, जहाँ पर ये काम करती थी, जिनकी लड़की को ये म्यूज़िक सिखाती थी, उन्होंने उन्हें प्रपोज़ल ये दिया है कि वो उनसे शादी कर लें।
इस बात से मिसेस स्मिथ बहुत परेशान हैं, वो शादी नहीं कर सकती हैं किसी और से जब वो इंगेज्ड हैं, इसीलिए वो शर्लॉक को कहती हैं कि वो ये जॉब अब छोड़ देंगी। शर्लॉक कहते हैं कि अब उन्हें एक बार जाना पड़ेगा, पता करना पड़ेगा खुद से हर चीज़ को। वो किसी और से पता नहीं लगवाते, पास में ही वो स्टारलेंटिंग हॉल के पास में एक पब होता है, वो उस पब में जाते हैं। कहते हैं पब एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे आसपास के लोगों के बारे में काफ़ी कुछ पता लगाया जा सकता है। वो वहाँ पर एक आदमी था, उससे कुछ पता लगाने की कोशिश कर ही रहे थे। वो उन्हें बताता है कि जो मिस्टर विलियमसन हैं, ये पहले क्लर्गी मैन थे, इन्हें हटा दिया गया था। वो गर्मियों में अपनी देते हैं किराए पे जगह, और शायद उन्होंने मिस्टर वुडली नाम के एक आदमी को ये जगह कुछ दिनों के लिए किराए पे दी गई है। लेकिन मिस्टर वुडली जो थे वो पास के ही कमरे में थे, वो ये सब सुन लेते हैं, वो बाहर निकल आते हैं और वो शर्लॉक से पूछते हैं कि आखिर वो उनके बारे में पूछताछ क्यों कर रहे हैं। शर्लॉक से उनकी हाथापाई भी हो जाती है, शर्लॉक को भी चोट आ जाती है चेहरे पे, लेकिन मिस्टर वुडली को भी बहुत ज़ोरदार घूसा मारते हैं, उनको काफ़ी चोट आती है। फिर वो पट्टी वट्टी रख के अपने चेहरे पे और एक कार्ट से उनको वहाँ से ले जाया जाता है। एक हफ्ता बीत जाता है और मिसेस स्मिथ की एक और चिट्ठी शर्लॉक को आती है। वो कह लिखती हैं उस चिट्ठी में कि अब एक दिन भी और इंतज़ार नहीं कर सकती, बस जो सैटरडे आने वाला है उस दिन वो किसी भी तरह इस नौकरी को छोड़ के यहाँ चली जाएंगी। वो पैसे की लालच में भी नहीं आएंगी क्योंकि अब मिस्टर वुडली जो है वो वापस आ चुके हैं। उन्होंने देखा है उस मिसेस स्मिथ ने ऊपर खिड़की से कि वो मिस्टर कैथर्स से खड़े होके बात कर रहे थे गार्डन में, और बताती हैं कि मिस्टर वुडली के चेहरे पे काफ़ी चोट आई हुई थी, वही चोट जो शर्लॉक ने उन्हें दी थी। अब वो कह रही हैं कि उन्हें जान को खतरा लग रहा है, इसीलिए वो किसी भी हाल में चली जाएंगी सैटरडे को। मिस्टर कैथर्स ने मिसेस स्मिथ से कहा है कि उन्हें साइकिल से जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो एक कार्ट उनके लिए घोड़ा गाड़ी अरेंज करा देंगे और वो उसी घोड़े गाड़ी से स्टेशन चली जाया करेंगी। अब वो मिस स्मिथ ये भी लिखती हैं चिट्ठी में शर्लॉक को कि अब उनको शर्लॉक की सर्विसेज की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब तो वो नौकरी छोड़ के जा ही रही हैं। शर्लॉक को बड़ा अटपटा लगता है। वो सोचते हैं कि जब वो आखिरी विदा ले रही हैं मिस स्मिथ तो ज़रूर शर्लॉक को भी वहाँ होना चाहिए, जिससे वो सेफली अपनी मम्मी के पास पहुँच जाएं, उन्हें कोई परेशानी ना हो। शर्लॉक और वॉटसन सुबह की ट्रेन पकड़ के चले जाते हैं वहीं पर जहाँ से मिस जो थी आने वाली थी, बारह बीस की ट्रेन से वो आती थी। लेकिन शर्लॉक ने इस चीज़ का ध्यान नहीं दिया कि जब वो घोड़े गाड़ी से आ रही हैं तो वो बारह बीस की ट्रेन नहीं लेंगी, वो और पहले की ट्रेन से ही चली जाएंगी वाटरलू। उन लोग को आने में लेट हो जाती है। और जब वो उस रोड पे जा रहे थे तब देखते हैं कि ये घोड़ा गाड़ी तेज़ी से आ रही है, लेकिन वो घोड़ा गाड़ी बिल्कुल खाली थी, उसके अंदर कोई नहीं था। शर्लॉक वॉटसन से कहते हैं कि जल्दी से घोड़े की जो लगाम है वो पकड़ लें और घोड़े गाड़ी को रोकने का प्रयास करें। वॉटसन बहुत ही फुर्ती के साथ घोड़े गाड़ी को रोक लेता है और शर्लॉक और वॉटसन उस पर सवार हो जाते हैं।
थोड़ी दूर वो जाते हैं तो उन्हें फिर से वही साइकिलिस्ट दिखाई देता है जो बेइंतहा तेज़ी से साइकिल चला रहा था और ऐसा लग रहा था कि वो किसी की तलाश में है। मिस स्मिथ कहाँ है किसी को नहीं पता, वो ना साइकिल पर है ना उस घोड़े गाड़ी में है। तभी वो साइकिलिस्ट था जो घोड़े गाड़ी से टकरा के गिर जाता है। वह शर्लॉक से कहता है कि वो उन्हीं की साइड पे है, उसे भी मिस स्मिथ की बहुत चिंता है और वो उन्हीं को ढूंढ रहा है। वो भी घोड़े गाड़ी पे बैठ जाता है और सारे चार्लिंगटन हॉल पहुंच जाते हैं। चार्लिंगटन हॉल में देखते हैं कि एक पेड़ के नीचे तीन लोग खड़े हैं। एक होते हैं मिस्टर विलियमसन, वही क्लर्गी मैन जो हटाए जा चुके हैं अपनी पोस्ट से। एक मिस्टर वुड होते हैं और तीसरी होती हैं मिसेस स्मिथ। मिसेस स्मिथ के मुंह पे पट्टी बांध दी गई होती है, ऐसा लग रहा था वो बेहोश होकर गिरने वाली हैं। और मिस्टर विलियमसन जो थे वो जल्दी जल्दी शादी की रस्में पूरी कर रहे थे। वो मिस्टर वुडली की और मिसेस स्मिथ की ज़बरदस्ती शादी करा रहे थे। जब वे वहाँ पहुँचते हैं तो मिस्टर वुडली कहते हैं इन लोग से, शर्लॉक शर्लॉक को तो देख ही नहीं पाते हैं पहले। वो साइकिल सवार से कहते हैं कि मेरी तो शादी हो गई है मिसेस स्मिथ से। तो वो जो साइकिल सवार था वो बहुत गुस्से में आ जाता है, अपनी टोपी निकालता है, अपनी मूछें निकालता है। वो और कोई नहीं, वो मिस्टर कैथर्स थे, वही वुडली के दोस्त जहाँ पर रहती थी मिसेस स्मिथ। वही साइकिल पे सवार होकर दरअसल वो पीछा करते थे मिसेस स्मिथ का, क्योंकि वो उनकी रक्षा करना चाहते थे मिस्टर वुडली से। वो वुडली को खूब कस के डराते हैं, कहते हैं कि इस तरह की शादी को तुम शादी कहते हो, लड़की को तुमने बेहोश कर रखा है, उसके मुंह पे पट्टी बंधी है। फिर अचानक वो बंदूक निकाल लेते हैं और देखते ही देखते वो मिस्टर वुडली को गुस्से में आके उनकी छाती में गोली मार देते हैं। वो मरते तो नहीं हैं लेकिन हाँ, खून बहने लगता है। शर्लॉक जल्दी से मिस्टर कैथर्स के हाथ से वह बंदूक छीन लेते हैं और वो वहीं पर उनको वो घुड़सवार मिला होता है, जो गाड़ी का ड्राइवर था वो वहीं पड़ा होता है घास में, उसको भी इन लोग ले आए थे साथ में। जल्दी से एक चिट्ठी लिखकर उसको भेजते हैं कि पुलिस को तुरंत यहाँ बुला के लाओ। वह जो गाड़ी का वाहक का मीन्स का ड्राइवर था वो चला जाता है पुलिस को बुलाने के लिए। पुलिस के सामने सारी कहानी खुलती है। दरअसल जो मिस्टर वुडली थे और मिस्टर कैथर्स थे, ये दोनों ही बदमाश थे अव्वल दर्जर के, और ये लोग प्रॉपर्टी हथियाने आए थे मिस स्मिथ की। मिस स्मिथ को उनके चाचा ने बहुत सारी प्रॉपर्टी उनके नाम पे छोड़ दी थी। अब क्योंकि उनके चाचा जो थे रैल्फ स्मिथ, ये पढ़े लिखे नहीं थे, इसीलिए अगर उनकी मौत हो जाती, जो कि हो चुकी थी, तो उनकी प्रॉपर्टी सारी मिल जाती उनकी भतीजी को। ये बात जानते थे मिस्टर वुडली भी और मिस्टर कैथर्स भी। उन्होंने सोचा कि अगर वो शादी कर लें मिसेस स्मिथ से तो सारी प्रॉपर्टी मिसेस स्मिथ की उनको मिल जाएगी। शर्लॉक पूछते हैं कि फिर मिस्टर वुडली ही क्यों?
आपने क्यों नहीं शादी करने के लिए कहा? तो सोच लीजिए क्या उन्होंने कहानी बताई है कि हम लोग ने ताश का गेम खेला शिप पर बैठ के और कहा कि उस ताश के गेम में जो जीत जाएगा वो मिसेस स्मिथ से शादी कर लेगा। ये बात सुन के वॉटसन को बहुत आश्चर्य होता है कि इस तरह के लोग भी होते हैं दुनिया में जिसको इंसान की कोई वैल्यू ही नहीं है। उस ताश के गेम में मिस्टर वुडली जीत गए थे और इसलिए मिसेस स्मिथ की शादी उनसे होने वाली थी, लेकिन मिसेस स्मिथ उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। अब प्रॉब्लम तब अराइज होती है जब मन ही मन मिस्टर कैथर्स मिसेस स्मिथ को पसंद करने लगते हैं। अब वो चाहते थे कि मिस्टर वुडली किसी तरह रास्ते से हट जाएं और वो उनसे शादी कर लें। वो मिस्टर वुडली से कहते भी हैं कि प्रॉपर्टी में वो आधा शेयर देंगे, मिसेस स्मिथ की जो प्रॉपर्टी मिलेगी, लेकिन मिस्टर वुडली को तो अब मिसेस स्मिथ से शादी करनी है किसी भी तरीके से। जब मिस्टर वुडली को ये हटा देते हैं, भगा देते हैं अपने घर से मिस्टर कैथर्स, तो वो लौटते नहीं हैं, बल्कि वहीं कार्लिंगटन हॉल में वो किराए लेकर और वहीं पर रहने लगते हैं। वहीं उनकी मुलाकात होती है मिस्टर विलियमसन से, जो कि क्लर्गी मैन थे, जो हटाए जा चुके थे चर्च से। वो दोनों साठगांठ करते हैं। वो कहते हैं कि तुम हम लोग की शादी करा देना जिससे कि मुझे प्रॉपर्टी मिल जाए। अब इस बात का शक मिस्टर कैथर्स को था कि ये जो इनका दोस्त है मिस्टर वुडली, ये ज़रूर उस क्लर्गी मैन से मिल गया है क्योंकि वो वहाँ पे रहता है। इसीलिए वो जब भी सैटरडे को जाती थी मिसेस स्मिथ और मंडे को लौटती थी तो वो साइकिल पर नकली मूछें लगाकर और एक कैप लगा के उनका पीछा करते थे उनकी रक्षा के लिए कि कहीं ज़बरदस्ती उनकी शादी ना करा दी जाए मिस्टर वुडली से। लेकिन आज क्योंकि आखिरी दिन था, हमेशा के लिए मिसेस स्मिथ वहाँ से जा रही थी, तो ये मौका मिस्टर वुडली छोड़ना नहीं चाहते थे। विलियमसन से मिलकर उन्होंने शादी रचा दी, जो कि एक फोर्स्ड मैरिज थी, इलीगल थी, और शर्लॉक पुलिस को पकड़ाते हैं इन लोग को, जिसके लिए मिस्टर वुडली को और मिस्टर विलियमसन को सात साल की सज़ा होती है कि उन्होंने एक लड़की को पकड़ के उसे ज़बरदस्ती शादी करवाई। हालांकि सज़ा तो मिस्टर कैथर्स को भी होती है, लेकिन कम समय की होती है। अब शादी हो जाती है अपने मंगेतर से मिसेस स्मिथ की, और सारी प्रॉपर्टी भी मिलती है उनको अपने चाचा की, जिससे उसके बाद ये हंसी खुशी ज़िंदगी जीने लगती हैं। कहानी बहुत ही ट्विस्ट और टर्न से भरी थी, लेकिन कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग थी। कहानी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में, और अगर किसी अन्य कहानी का एक्सप्लेनेशन भी आप चाहते हैं तो आप बता सकते हैं, मैं ज़रूर कोशिश करूँगी। सुनते रहिए मेरा channel. Thanks for listening, bye for now.